हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी के अपने YouTube channel law education Gk में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर अपराधी को सज़ा हो गई है काल कोठरी की, तो उसे अधिकतम कितने समय तक काल कोठरी में रखा जा सकता है, यानी एकांत परिरोध में उसे कितने समय तक के लिए रखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं, आईपीसी की धारा चौहत्तर के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो के साथ एंड तक बने रहिए और जो फ्रेंड्स नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अगर किसी भी प्रकार का आपके मन में कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आईपीसी की धारा तिहत्तर में आपने ठीक तरह से समझा कि कठोर कारावास का मतलब सश्रम कारावास नहीं होता है, बल्कि एकांत कारावास होता है। अब अगर संविधान के अनुच्छेद 21 के अनुसार किसी व्यक्ति को हमेशा के लिए काल कोठरी में नहीं रखा जा सकता है, इसे अमानवीय कृत्य माना जाएगा। अगर किसी व्यक्ति को अधिक समय तक काल कोठरी में रखा जाए, यानी एकांत कारावास में रखा गया, तो वह एक अमानवीय व्यवहार माना जाएगा। तो दोस्तों, प्रश्न यह है कि कठोर कारावास दंडित अपराधी को अधिकतम कितने समय तक काल कोठरी में रखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, आइए हम इसको अगले स्टेप में बताते हैं। दोस्तों, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा चौहत्तर की परिभाषा के अनुसार आईपीसी का सेक्शन चौहत्तर यह बताती है कि किसी भी अपराधी को एकांत कारावास में लगातार नहीं रखा जाएगा, जो उसे कुछ अंतराल दिया जाएगा, यानी उसे लगातार एकांत कारावास में नहीं रखेंगे, कुछ समय बीच में अंतराल दिया जाएगा। जैसे अर्थात मान लीजिए अगर अपराधी का एकांत कारावास तीन माह या उससे अधिक का है, तब प्रत्येक महीने में उसे सात दिन का अंतराल दिया जाएगा, यानी सात दिन बाद उसका कारावास एकांत का चालू होगा, यानी बीच में सात दिन का एक गैप दिया जाएगा। अगर एकांत कारावास की अवधि तीन माह से कम हो, तब उसे संपूर्ण काल अवधि में चौदह दिन का अंतराल दिया जाएगा। तो फिर आइए हम इसको एक वाद के माध्यम समझने का प्रयास करें। चार्ल्स शोभराज बनाम अधीक्षक केंद्रीय जेल दिल्ली के वाद में सुप्रीम कोर्ट ने यह अभिनिर्धारित किया कि बंदियों को आठ से ग्यारह महीनों की लंबी तक कारागार में एकांत रखा जाना एक अमानवीय कृत्य है।
जो संविधान के अनुच्छेद 21 के मौलिक अधिकारों का हनन करता है। तो फ्रेंड्स, इस तो इस वीडियो में यह मतलब है जो है आईपीसी की धारा चौहत्तर यही बताती है कि व्यक्ति को, अपराधी को कितने दिनों तक कारा, एकांत कारागार में रखा जा सकता है शॉर्टकट में। तो वीडियो अगर दोस्तों पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें।